जार्खन के नए राज़िपाल रमेश बैस को जार्खन हाई कोट के चीफ जस्टिस रवी रंजन ने बुद्धवार को राजभवन के बिर्सा मंडप में पद और गोबनियता की शपत दिलवाई इसके साथ ही 36 गड़ के राएपुर से साथ बार सांसद रहे रमेश बैस जार्खन के दसवे राज़िपाल बने रमेश बैस मंगलवार को राची पहुँच गए थे बताते चले कि रमेश बैस के जार्खन भाज़पा के तीनों बड़े कदावर नेता अरजिन मुंडा बावुलाल मरांडी और रगवर्दास के साथ पहले से बहतर संबंध है अटल बियारी वाज़पाई मंदल में जब रमेश बैस राजय मंतरी थे तो उसी समय बावुलाल मरांडी भी राजय मंतरी थे रगवर्दास मूले रूप से 36 गड़के होने के कारण रमेश बैस से उनका पुराना संपर्क रहा है दो अगस्त 1947 को राइपूर में जण लिये रमेश बैस 1989 में पहली बार सांसद बने तब से वे लगतार 2019 तक राइपूर का प्रतिने धित्व करते रहे अटल वियारी भाजपाई की सरकार में राज्य मंतरी भी थे वे लोगसभा में भाजपा के मुख्य सचेतक भी रहे सतर वर्ष से अधिक उम्र हो जाने के आधार पर 2019 में भाजपा ने लोगसभा के लिए टिकेट नहीं दिया था लेकिन इनकी प्रति बद्धता के मद्दे नजर जुलाई 2019 में त्रिपुरा का राजपाल बनाया गया अब इने जहारखन का राजपाल बनाया गया है राची से स्वदेश वानी के लिए विशाल पांडे की रिपोर्ट